प्यारे भाइयों बहनों, सबसे पहली बात तो यही है कि मनुष्य जन्म मिल पाना बहुत ही दुर्लभ है, क्योंकि कबीर समग्र के पेज नंबर तीन सौ उनहत्तर पर कबीर साहब लिखते हैं, मनुष्य जन्म दुर्लभ है, होई ना दूजी बार, पक्का फल जो झरी पड़े बहुरी ना लागे डार। और अगली बात यह है कि यदि ये निराकार प्रभु परमेश्वर अपनी अहेतु की दया से जीव को, वो जो जन्म जन्मांतरों से विभिन्न योनियों में भटक रहा है, उस पर कृपा करके अपनी अहेतु की दया से उसे मनुष्य जन्म प्रदान कर भी दे, तो इस मनुष्य जन्म को प्राप्त करके यहाँ जो तमाम असंख्य गुरु हैं, उन गुरुओं में पूरे गुरु को, पूरे सतगुरु को खोज पाना बड़ा ही मुश्किल काम है। और यदि ये काम भी हो जाए, पूरे गुरु के दर्शन हो भी जाएं, ये मिल भी जाएं, तो फिर इन्होंने जो ब्रह्म ज्ञान दिया है उस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करके वो जिज्ञासु इनके बताए हुए मार्ग पर चल पाए, यह काम करना और भी मुश्किल है। एक gursikh यदि कभी व्रत भी ना रखे, पूजा भी ना करे, पाठ भी ना करे, तपस्या भी ना करे, ऐसा कोई कृत्य ना करे और केवल और केवल अपने गुरु के वचनों को अपने जीवन में उतारता चला जाए, अपना जीवन उसी हिसाब से चलाए जिस हिसाब से चलाने के लिए सदगुरु का आदेश होता है, तो बस हो गई gursikh की sadhna। मैं तो ऐसा ही समझता हूं कि एक gursikh गुरु के मुख से बोले, यानी उसके मुख से जो भी वचन निकले वो गुरुमत वाला वचन हो, वो गुरु के कान से सुने, वो गुरु की आंख से देखे। दूसरे शब्दों में यदि मैं ये कहूं कि उसका अपनी वाणी पर कंट्रोल हो, उसका अपने चरित्र पर कंट्रोल हो, उसका अपनी दृष्टि पर कंट्रोल हो, वो मीठी वाणी बोले, वो सबको केवल और केवल परमात्मा के बच्चे हैं सारा संसार, इस दृष्टि से वो सारे संसार को देखे, तो यदि वो ऐसा करता है तो वो पूरी तरह से अपने गुरु का फॉलोवर हो जाता है और फिर यही हो जाती है उसकी sadhna। एक gursikh की sadhna मेरे अनुसार तो यही है। और ऐसा gursikh सदा ही अपने गुरु की कृपा का पात्र बना रहता है। गुरु उसके जीवन में रहते हैं, गुरु उसके साथ रहते हैं और ऐसे gursikh तन से, मन से, धन से सदा ही सुखी संपन्न होते हैं। उनका जीवन शांत रहता है, सारे सुख उनके घर में बरसते हैं, प्रेम का वातावरण वहां सदा ही रहता है और वो जीते जी, जीते जी ही वो मोक्ष के आनंद को प्राप्त करते हैं। ऐसे gursikh समाज के लिए अनुकरणीय भी होते हैं। संतो महापुरुष, कौन नहीं चाहता कि समाज उसे सम्मान की दृष्टि से देखे। कौन नहीं चाहता कि उसके घर में सुख के समस्त साधन मौजूद हों? कौन नहीं चाहता कि उसके परिवार में प्रेम हो, उसके परिवार में शांति हो, उसके परिवार में सौहार्द हो, उसके बच्चे आज्ञाकारी हों, उसके घर में सुख का वातावरण सदा ही मौजूद रहे? हर कोई ऐसा चाहता है, परंतु हो नहीं पाता ना। हो सकता है यदि एक gursikh अपने जीवन को साध ले। Gursikh की sadhna का अर्थ है कि gursikh ने अपने जीवन को साध लिया है, अब उसकी अपनी कोई मर्जी उसके जीवन में लागू नहीं होती, उसके जीवन में केवल और केवल लागू होता है गुरु का आदेश, गुरु का उपदेश। गुरु जैसा आदेश करते हैं, जैसा उपदेश करते हैं, वो तो उसे बस केवल फॉलो करता है, उन पर चलता चला जाता है, अपनी मर्जी से वो कुछ करता ही नहीं, क्योंकि एक gursikh की मर्जी अपनी उसकी मर्जी नहीं होती। यदि ये सब कुछ हमसे नहीं भी हो पाता प्यारे संतों महापुरुषों, तो हम कोशिश तो कर ही सकते हैं ना, गुरु वचनों पर चलने की हम कोशिश तो कर ही सकते हैं ना। तो कोशिश ही सफलता की राह में पहला कदम होता है ना। तो फिर कोशिश आज से ही और अभी से ही करनी आरंभ करनी है हम सबको। और Das अपनी बात करें, Das ने तो बरसों पहले ऐसा किया है, हालांकि अभी तक भी पूरी तरह से गुरु वचनों पर नहीं चल पाता हूँ, लेकिन कोशिश लगातार जारी है, मंजिल एक दिन मिलनी ही है। हाँ, इतना जरूर हुआ है कि जीवन में सुख, शांति, संतुष्टि आ गई हैं, और वो आई है केवल और केवल इनकी कृपा से। इनकी कृपा जब होती है ना, तो फिर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके जीवन में नहीं आ सकती। आपके जीवन में भी आ सकते हैं सारे सुख, संतुष्टि और शांति। बस आज से और अभी से कोशिश करनी आरंभ कर दीजिए कि हमें जो कुछ भी करना है, हमें जो कुछ भी अपनाना है, वो केवल और केवल इनके अनुसार अपनाना है। यदि ऐसा करेंगे तो शीघ्र ही आपके जीवन में सारे सुख आने आरंभ हो जाएंगे। बस इन्हीं शब्दों के साथ video समाप्त करते हैं। सदा की तरह आपके कमेंट का इंतजार रहेगा, और यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और इस video को अधिक से अधिक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। अभी से शेयर करना आरंभ कर दीजिए। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन्यवाद।